नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Tula Rashi वालों, आज हमने टॉपिक रखा है, हर दुख सुख में बदल जाएगा। तीन बातें गांठ बांध लो। आखिर आपकी परेशानी का कारण क्या है और कैसे आप अपने जीवन को बेहतर कर सकते हैं, आज बहुत सारी बातें हम आपसे करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। ये जो तुला वाले होते हैं ना, बड़े ही ग्लैमरस होते हैं, क्योंकि शुक्र इनका स्वामी है और शुक्र इनको शौकीन प्रवृत्ति का बनाता है। खुद भी अच्छे से रहते हैं और ये चाहते हैं इनके आसपास रहने वाले लोग भी खूबसूरत तरीके से रहें, एकदम से अपडेट। चिंता क्यों, परेशानी क्यों? सबसे पहली बात तो देखिए, परेशानी तो तब हमें अनुभव होती है जब हम उसके बारे में ज़्यादा सोचते हैं। वैसे सुख दुख हमारे जीवन का हिस्सा है, ऐसा नहीं है कि हर दिन एक ही समान होगा। आज आप बहुत खुश हैं तो कल भी खुश होंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर आप चाहें तो जीवन को अपने तरीके से और बेहतर कर सकते हैं। कैसे, ये तो हम जानेंगे ही, लेकिन एक बात जान लें, चिंता की सबसे बड़ी वजह होती है, परेशानी की सबसे बड़ी जो वजह होती है वो होती है कि आप सोच क्या रहे हैं। अब जीवन में परेशानी है, अब उसको आप बार-बार सोचेंगे तो क्या होगा? अब आपका दिमाग भी परेशान, आप तो परेशान थे ही, अब दिमाग पर वो छा जाएगा और जब उस पर छा जाएगा तो आप अच्छी चीज़ों को आ, कैच नहीं कर पाएंगे। बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे मौके आपके हाथों से निकल जाएंगे। और ये हमें पता है, आप भी नहीं चाहेंगे कि आपकी परेशानी में आ, बहुत अच्छे-अच्छे मौके आप हाथों से आपके फिसल जाएं। तो चिंताएं करना आपकी फितरत नहीं है, ये भी हमें पता है, क्योंकि तुला वाले बिंदास रहते हैं। पर कैसे दूर करें? सबसे पहली बात तो ये सोच, ये मत सोचिए कि आप हार जाएंगे, आपको जॉब नहीं मिल पा रही है तो नहीं मिलेगी, ऐसा सोचना छोड़ दें। क्योंकि अगर जॉब नहीं मिल रही तो क्या सारे रास्ते बंद हो गए? नहीं, हम आधुनिक युग में जी रहे हैं। आप जो चाहते हैं उसी क्षेत्र में आगे बढ़िए। आपको जिस चीज़ की दिल से तमन्ना है वही आपको मिलती है इस दुनिया में, क्योंकि मनचाही इच्छा इसी पृथ्वी लोक पर पूरी होती है। एक बार दिल से चाहिए और प्रयास कीजिए। ये मत सोचिए कि ऐसा होगा तो ऐसा नहीं होगा, वैसा होगा तो ऐसा नहीं होगा। ये निगेटिव थिंकिंग को छोड़ दें, क्योंकि ये चीज़ें आपको उलझाएगा, आपके रास्ते से आपको भटका देगा। जो भी करते हैं भगवान का नाम लें, आप जिस भी धर्म को मानने वाले हैं, और आगे बढ़ जाएं। और ये धीरे-धीरे आपको यकीन होने लगेगा कि हर, हर समय वो परम सत्ता प्रभु जो है आपके साथ हैं और आपको एक सही मार्ग दिखा रहे हैं। हाँ, चिंता के कारण आपके बहुत सारे होते हैं, क्योंकि होता क्या है ना, तुला वाले सबको अपना समझते हैं, लेकिन हर कोई इनका इस्तेमाल करता है और जब ऐन मौका आता है, जब इनको आवश्यकता होती है तो कोई साथ नहीं देता है, तब ये टूट से जाते हैं।
सिर्फ यहाँ ही नहीं, हर कोई इस्तेमाल करता है। तो यहाँ गलती आपकी भी है, इस्तेमाल खुद को मत होने दीजिए। और भविष्य के लिए आप जो बिंदास रहते हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपके लिए एक खास बात, आप अपने भविष्य के लिए, क्योंकि देखिए सुख दुख ये जीवन में चलता रहता है, लेकिन अपने भविष्य के लिए सोचना भी आपका हक है। तो कुछ ना कुछ पैसों का इन्वेस्टमेंट आप करते रहिए। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, सोना आपको किसी कीमत पर सूट नहीं करता, इसलिए सोना में और अनाज का काम में पैसे इन्वेस्ट मत कीजिएगा कभी, नहीं तो आप बुरे फंस जाइएगा और ये आपको फिर परेशान करेगा। तो आप अगर परेशानी से बचना चाहते हैं तो ऐसे रास्ते पर चले जो आपको सफलता दे। अब आप सोचेंगे तब रास्ता कौन सा है? देखिए तुला वाले जो होते हैं ना, वायु तत्व की सबसे मजबूत राशि होती है और ऐसा भी ज्योतिष में कहा जाता है कि शनिदेव की सबसे प्रिय राशि है। आप अपने जीवन को अगर बैलेंस करना चाहते हैं तो शनिदेव के शरण में रहना ही होगा हर हाल में, नहीं तो फिर आपका जीवन बैलेंस नहीं होगा। फिर तो आपके उतार चढ़ाव परेशान आपको करते रहेंगे। वैसे भी आप पर शनि की ढैया चल रही है। हाँ, अब ये ढैया जुलाई 2022 तक है, लेकिन चल तो रही है ना, परेशानी तो होगी। अब यहाँ पर अब आप चाहते हैं कि आप खूब तरक्की करें, लेकिन उसके पहले एक बात आप हमेशा ही याद रखिए, पहले हम आपसे ये साझा कर लें कि आपकी ताकत क्या है और कमजोरी क्या है। फिर आपको ये जानना आपके लिए आपका हक है, ये आसान हो जाएगा, आपका जीवन जीना सरल हो जाएगा कि किस चीज़ को आपको पकड़ के रखना है और किन चीज़ों को छोड़ देना है, कैसे भटकाव से बचना है, आखिर वो उपाय क्या है। क्योंकि जैसे डॉक्टर दवाई देकर आपके शरीर की बीमारी को ठीक करता है, वैसे ही ज्योतिष में ग्रहों को मजबूत करने के लिए दान और मंत्र जप बताए गए हैं। तो तुला वाले जो होते हैं, अगर इनके हम स्वभाव की बात करें तो बड़े ही सरल होते हैं, बड़े ही खूबसूरत स्वभाव के होते हैं और हर रिश्तों के लिए जिम्मेदार होते हैं। कोई भी रिश्ता हो बड़े ईमानदारी से निभाते हैं। अपने आप को नुकसान पहुंचाकर भी दूसरों की मदद करने वाले होते हैं तुला वाले। अब इतनी खूबसूरत आपका अंदाज है तो भला परेशानी क्यों हो? होती है, क्योंकि हमने कहा अपने आप को नुकसान पहुंचाकर भी दूसरों की मदद करते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ, अगर जिसकी आपने मदद की, आपने कहीं से किसी से कर्ज लेके किसी का हेल्प कर दिया, अब वो उसका स्थिति तो अच्छा हो गया, उसके पास धन आ गया, लेकिन आप कर्जे में फंसे हुए हैं। अगर वो पैसा आपको वापस करेगा भी या नहीं करेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं। ये है आपकी परेशानी की वजह। यहाँ सिर्फ पैसे नहीं है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो कि इतने छोटे से समय में आपके साथ साझा करना संभव नहीं है। हम फिर आएंगे, आपके साथ जुड़ेंगे, लेकिन एक बात याद रखें, आपकी कमी एक और चीज़ है, क्या है? दिखावा थोड़ा करते हैं, थोड़े फैशनेबल होते हैं, थोड़े दिखावटीपन होता है। जैसे आपके ही अगर बैलेंस में कोई अन्य भी राशि के व्यक्ति हैं तो वो एक उनका लाइफ स्टाइल अलग होगा, लेकिन जो तुला वाले होते हैं उनका जन्मजात ये गुण होता है, ये होते हैं बड़े अपडेट रहते हैं, बहुत अपडेट। सलीके से बालों को संवारेंगे, सलीके से कपड़े पहनेंगे, एकदम से आयरन किए हुए, एकदम साफ सुथरा, एकदम से अपडेट, हर एक चीज़ परफेक्ट। अब ये चीज़ें दिखावटीपन, इसको छोड़िए, इसमें क्या होता है, बेमतलब से आपसे खर्च होता है। दूसरी बात क्या होती है, आप बेमतलब कभी-कभी देखिए बहुत सारे तुला वालों को बुरा लग जाता है, लेकिन आ, आपके साथ होता है कि महिलाओं के चक्कर में उलझ जाते हैं। आपका स्वभाव ही कुछ ऐसा है कि हर किसी से घुल-मिल कर बात करते हैं, आपको पता भी नहीं चलता और आप परेशान हो जाते हैं। अब क्या करें कि बेमतलब के जो खर्च हो रहे हैं, जो आपकी आगे चलकर आपको परेशानी ना हो, क्या करेंगे कि सब कुछ ठीक हो जाए। सबसे पहली बात, लाइट ग्रीन यानी हल्का हरा रंग का प्रयोग करें। जैसे आपने, आप यूज कीजिए इस कलर को, आप कपड़े भी पहन सकते हैं, रुमाल भी रख सकते हैं पास में, कोई दिक्कत नहीं है। दुपट्टा ले सकते हैं, आप महिला हैं तो आप ऊपर टॉप्स पहन सकते हैं, लेगिंग्स पहन सकती हैं, आपकी इच्छा। कहने का तात्पर्य, ये रंग आपके लिए लकी है, ये आपको बहुत हद तक जो आपका बैलेंस है ना, वो बैलेंस बनाए रखेगा। ये चीज़ें आपके लिए ज़रूरी है। अब दूसरी बात, बहुत सारे तुला वाले बच्चे कहते हैं हमारे लिए तो कुछ है ही नहीं। चलिए आपके लिए भी, क्योंकि आपकी तो परेशानी सबसे बड़ी परेशानी है पढ़ाई का टेंशन। अब तुला वाले जो बच्चे हैं, जो परीक्षा होती है ना इनकी, बहुत तनाव पाल लेते हैं। दूसरा, इसका असर आपके स्वास्थ्य पर, स्वास्थ्य पर भी पड़ जाता है। क्या होता है ना, एग्जाम के समय में आपका स्वास्थ्य, शरीर, सर दर्द जैसी समस्या हो जाती है या फीवर आ जाना, सेहत पर असर पड़ ही जाता है। और परीक्षा के दौरान अगर आप अपनी, जब आपका मान लीजिए आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, कोई आपका बोर्ड एग्ज़ाम है, प्लस टू का एग्ज़ाम है, तो इस समय आप एक उपाय करें, शनिवार के दिन अपनी मध्यमा उंगली में एक लोहे का छप-, छल्ला पहन लें और परीक्षा के लिए जब आप निकलिएगा घर से, तब काला तिल एक दो दाने मुंह में रखकर निकले। इससे क्या होगा, एक तो आपकी घबराहट कम होगी, तनाव कम होगा, और आप चाहें तो बाद में छल्ला को हटा सकते हैं, लेकिन अमूमन तुला वाले पहनते हैं, आप पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये पहनना है आपको मध्यमा उंगली में। दायां या बायां हाथ उतना मायने नहीं रखता, लेकिन आप बाएं हाथ में भी पहन सकते हैं, दाहिने हाथ में भी पहन सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी इच्छा पे है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, एक और बात, जो तुला वाले बच्चे होते हैं, होते हैं बहुत मेहनती, पढ़ाई में तेज होते हैं, दिमाग के बहुत तेज होते हैं, लेकिन अक्सर स्कूल लाइफ से भी थोड़ा सा इनका जो एक दिखावापन होता है इसमें उलझ जाते हैं। अगर सही रास्ते पे चले तो फिर ये ऑफिसर ग्रेड के जॉब ही पाते हैं, क्योंकि इनके भाग्य में कुछ बड़ा होना लिखा होता है। आप रोज शाम में शनि चालीसा का पाठ किया करें या सुना करें, आप देखिएगा आपका भाग्योदय बहुत आसानी से होगा। और सिर्फ तुला वाले विद्यार्थी नहीं बल्कि हर कोई, आपका शनिदेव जैसे ही बेहतर हो जाएंगे ना, जीवन में छप्पड़ फाड़ खुशियां सफलताएं आपको मिलने लगेगी। तो हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।